प्यारे बच्चों, आपका फिर एक बार स्वागत है। हम इससे पूर्व दो भागों में आठवीं कक्षा की जो संयुक्त हिंदी विषय की पाठ्य पुस्तक है उसकी दूसरी इकाई के चौथे पाठ के संबंध में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं, जिसका नाम तुम मुझे खून दो है। इससे पूर्व हमने देखे कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस भारत की जनता को संबोधित करते हुए अपने भाषण में उन्हें कुछ चीज़ों की मांग करते हुए दिखाई देते हैं और पिछले एक साल का ब्यौरा भी वो अपनी जनता के सामने पेश कर रहे हैं। हमने देखे कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने भारत की जनता को संबोधित करते हुए कहा है कि हमारे सामने जो समस्या थी जवानों की, धन की और सामग्री की, वो समस्याएं अभी हमारी पूरी हो चुकी है, पूर्ण हो चुकी है और मैंने जिस बात का आपसे वादा किया था दूसरे मोर्चे का, वो भी वादा मैंने पूरा कर लिया है। आइए अब उसके बाद के परिच्छेद पर हम गौर करते हैं, उसे सरल हिंदी भाषा में समझने का प्रयत्न करते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ये कहते हैं कि संपूर्ण सैन्य संगठन के द्वारा हमने बहुत सी उपलब्धियां हासिल की है और हमें अब भारत के दूसरे भागों में हमारे संघर्ष को ले जाना है, वहाँ पर क्रांति फैलाना है और हमारे साथ पूर्वी एशिया के बहुत से देशों के बहुत से भागों के रंगरूट भी मिले हैं और हमने बहुत से मोर्चों पर सफलता भी प्राप्त की है। इन्हीं सफलता को आगे ले जाते हुए मैं भी आशावादी हूँ कि हमें भारत की स्वतंत्रता में अब ज़्यादा समय नहीं लगेगा। लेकिन मैं आपको एक बात से सचेत भी करना चाहता हूँ कि आप इस बात को अपने ध्यान में रखकर कि हमारे जीते जी हमारी आंखों के सामने भारत को स्वतंत्रता मिलेगी, भारत स्वतंत्र होगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप आज़ादी के मीठे फलों का ख्वाब न देखें, बल्कि हमारे दिल में एक ही ख्वाहिश होनी चाहिए, वो है मरने की इच्छा। इसी मरने की इच्छा को लेकर और हमारे बलिदान को लेकर हम हमारे भारत को आज़ाद करेंगे, स्वतंत्र करेंगे। नेताजी सुभाष चंद्र बोस कहते हैं कि शहीदों के खून के द्वारा ही आज़ादी की राहें बनती है और हमें इसी खून को बहाकर हमारे भारत को आज़ाद करना है, स्वतंत्र करना है।
आज मैं हमारी मांगों से बढ़कर एक सबसे बड़ी मांग तुम्हारे सामने रखता हूँ, वो ये है कि तुम मुझे अपना खून दो। मुझे तुम्हारे खून की आवश्यकता है, यानी मुझे तुम्हारे बलिदान की ज़रूरत है। अगर तुम मुझे आज तुम्हारा खून दोगे तो मैं कल तुम्हें भारत की आज़ादी का वादा करता हूँ। नेताजी आखिर में अपने भारत की जनता से कहते हैं कि आज तुम मुझे खून दो और बदले में मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, और इसी खून के द्वारा ही हम हमारे भारत की आज़ादी की कीमत चुकाएंगे। इसीलिए हमें आज ये ख्वाब नहीं देखना है कि हम हमारी आंखों के सामने भारत को आज़ाद देखेंगे, बल्कि हमारा ख्वाब, हमारी इच्छा ये होनी चाहिए कि हमें भारत के लिए हमारा बलिदान देना है। उसके बाद हम भारत की स्वतंत्रता का, भारत की आज़ादी का ख्वाब देखेंगे। ये भारत की स्वतंत्रता हमारे आने वाली पीढ़ी को भी देखने को मिल सकती है। ये ज़रूरी नहीं है, आवश्यक नहीं है कि भारत की स्वतंत्रता या आज़ादी हम हमारी आंखों से देख सकें। हमें हमें बलिदान के लिए तैयार रहना चाहिए, उसके लिए तत्पर रहना चाहिए और उस भारत की स्वतंत्रता के लिए जो कोशिशें, जो प्रयत्न हमसे हो सकते हमें वो करना चाहिए। भारत के दूसरे भागों में हमें क्रांति को ले जाना है और हर भाग में हमें अपनी जिम्मेदारी से वो काम पूरा करना है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस कहते हैं कि मैं ये सुनिश्चित करना चाहता हूँ कि भारत के हर भाग में ये क्रांति का काम निर्बंध चलता रहे, लगातार चलता रहे, तब हमें इसमें हमें कामयाबी या हमें सफलता मिल सकती है।